हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Ganesh study point YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, सीआरपीएफ ट्रेड्समैन परीक्षा 2023 बम्पर वैकेंसी निकल चुकी है, जिसका परीक्षा तिथि भी घोषित हो चुका है। परीक्षा आपके 1 से 13 जुलाई तक चलेगी। तो 1 से 13 जुलाई वाला पेपर आपके लिए लेके आ चुका हूँ, जहाँ पे हम प्रीवियस ईयर पेपर कवर करेंगे। देख लो, ऐसा पेपर आता है सीआरपीएफ ट्रेड्समैन परीक्षा में, यही प्रश्न आएगा। रट डालो इन प्रश्नों को, मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, जो भी दोस्त इस वीडियो को पूरे एंड तक ध्यान से देखेंगे उनको इस वीडियो से काफ़ी बेनिफिट मिलेगा और सीआरपीएफ ट्रेड्समैन परीक्षा की पूरी तैयारी आपको हमारे चैनल के द्वारा कवर कराई जा रही है। तो वीडियो में ध्यान से एंड तक बने रहिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है, फ्रैंक व्हिटल निम्न में से किस आविष्कार से संबंधित है? Frank Whittle is related to which of the below inventions. देखिए दोस्तों, जो फ्रैंक व्हिटल है इनके द्वारा जेट इंजन का आविष्कार किया गया था। ऑप्शन नंबर फोर इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में से अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का राइट आंसर पता हो तो आप साथ साथ सभी क्वेश्चनों का राइट आंसर कमेंट करेंगे। एंड में मैं सभी क्वेश्चनों के राइट आंसर चेक करूंगा, तो आप सभी क्वेश्चनों के राइट आंसर मेरे साथ वीडियो में बताते हुए चलिएगा। सेकेंड क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम क्या था? What was the name of magazine published by Mahatma Gandhi. देखिए दोस्तों, महात्मा गांधी के द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम क्या था? तो इसका नाम था यंग इंडिया। यंग इंडिया जो मैगजीन है वो पब्लिश्ड की गई थी गांधी जी के द्वारा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, धन विधेयक से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? Which article is related to money bill. देखिए दोस्तों, जो मनी बिल है इससे रिलेटेड है अनुच्छेद 110। Option number four will be the right answer. Next question में पूछा जा रहा है, राउरकेला स्टील संयंत्र डैश में स्थित है। Rourkela steel plant is located in. तो ये जो स्टील संयंत्र है ये ओडिशा राज्य में स्थित है। Correct answer option number third रहेगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, रामसर कन्वेंशन किससे संबंधित है? Ramsar convention is related to. तो रामसर कन्वेंशन आपके आर्द्र भूमि संरक्षण यानी कि वेटलैंड कंजर्वेशन से क्या है, रिलेटेड है। ऑप्शन नंबर फोर इस क्वेश्चन का आपको बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि भूटान की राजधानी क्या है? What is the capital of Bhutan. Capital of Bhutan के बारे में बात करें तो ये हो जाएगा आपके Thimphu. Third number option will be the right answer. आपको कमेंट करके बताना है कि काठमांडू किसकी कैपिटल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ पुस्तक के लेखक कौन है? Who was the author of the book My Experiment with Truth? My Experiment with Truth के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक है Mahatma Gandhi. Option number one will be the right answer. देखिए फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिएगा। वीडियो में टारगेट रखेंगे एक हज़ार लाइक्स कंप्लीट करने का और एक हज़ार दोस्तों के बीच आप इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी मेहनत से डेली आपके लिए प्रैक्टिस सेट प्रिपेयर किए जाते हैं। तो इस बात पे वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बनता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि गरबा नृत्य शैली संबंधित है। Garba is a dance form of, तो गरबा जो नृत्य शैली है ये गुजरात राज्य से क्या है, संबंधित है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण से संबंधित है? Which of the following articles of the Constitution of India deals with protection of interest of minorities? तो देखिए दोस्तों, अल्पसंख्यकों के हितों से रिलेटेड आर्टिकल कौन सा है? तो यह है अनुच्छेद उनतीस। सेकंड नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है त्रिपुरा की राजधानी क्या है? Which is the capital of Tripura? Capital of Tripura हो जाएगी अगरतला। ठीक है दोस्तों, कैपिटल ऑफ त्रिपुरा अगरतला। मणिपुर की क्या हो जाएगी? इम्फाल। ठीक है, नागालैंड की कोहिमा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारत के प्रधानमंत्री बनने के लिए आवश्यक न्यूनतम आयु है, minimum age required for becoming the prime minister of India is. तो प्रधानमंत्री बनने के लिए जो न्यूनतम आयु है वो 25 वर्ष क्या है, निर्धारित है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है सतलज नदी एक सहायक नदी है, the Sutlej river is a tributary of, तो ये सहायक नदी है सिंधु नदी की, इंडस रिवर की। Correct answer option number one रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 5 से 11 निम्नलिखित में से किस पहलू से संबंधित है? Article 5 to 11 of the Indian Constitution relates to which of the following aspects? तो ये रिलेटेड आपके भारत की नागरिकता यानी कि सिटीजनशिप ऑफ इंडिया से ये क्या है, संबंधित हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है भारत के किस शहर को गुलाबी शहर के नाम से भी जाना जाता है? Which city in India is also known as the pink city? तो पिंक सिटी के नाम से किसे जाना जाता है? तो पिंक सिटी के नाम से जयपुर को जाना जाता है, जो कि राजस्थान में स्थित है। राजस्थान क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का क्या सबसे बड़ा राज्य है, सबसे छोटा कौन सा है? तो गोवा है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि पंचतंत्र किसने लिखा था? वो रोट पंचतंत्रा। पंचतंत्र लिखा गया था विष्णु शर्मा के द्वारा। थर्ड नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भगवान बुद्ध का वास्तविक नाम था, Lord Buddha's real name was. तो लॉर्ड बुद्धा का रियल नाम क्या था? तो इनका रियल नेम था Siddhartha. Right answer option number second रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कौन से वर्ष में संसद के दोनों सदनों की स्थापना हुई? In which year were the two house of parliament established? तो संसद के दोनों सदनों की जो स्थापना है वो वर्ष उन्नीस में हुई थी। देखिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और सभी दोस्तों को इस वीडियो को पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर भी जरूर कीजिएगा। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कौन सा राष्ट्रीय उद्यान ग्रेट भारतीय एक सींग वाले गैंडे के लिए जाना जाता है? Which national park is known for the great Indian one horned rhinoceros? तो ये जाना जाता है Kaziranga national park. Right answer option number third रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन कानूनी वाक्यांश मैंडमस यानी कि परमादेश किसका वर्णन करता है? तो ये किसका वर्णन करता है? तो ये वर्णन करता है we command, यानी कि हम आदेश देते हैं, इसका क्या है वर्णन करता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है dash Miss World beauty pageant जीतने वाली पहली भारतीय महिला थी। Dash was the first Indian women to win the Miss World beauty pageant. तो ये कौन थी? तो ये रीता फारिया थी। ऑप्शन नंबर वन इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि समाजवादी शब्द भारत के संविधान की प्रस्तावना में डैश द्वारा जोड़ा गया था। The word socialist was added in the preamble of the constitution of India by. तो इसे जोड़ा गया था बयालीसवें संशोधन अधिनियम 1976 के तहत। ठीक है, right answer option number second रहेगा इस क्वेश्चन का। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारत रत्न के प्रथम प्राप्तकर्ता कौन थे? वो was the first recipient of Bharat Ratna. तो भारत रत्न के प्रथम प्राप्तकर्ता कौन थे? सी राजगोपालाचारी थे। Correct answer option number second रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है पीएम कुसुम का पूर्ण रूप क्या है? The full form of PM Kusum. तो पीएम कुसुम की फुल फॉर्म हो जाएगी प्रधानमंत्री ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान योजना। ठीक है दोस्तों, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ऑप्शन नंबर सेकंड। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारतीय संघ का सबसे दक्षिणी बिंदु है। The southern most point of the Indian Union is. तो भारतीय संघ का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है? इंदिरा पॉइंट है। Right answer option number second रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है जेलेना ओस्टापेंको किस खेल से प्रतिनिधित्व करती है? तो ये रिप्रेजेंट करती है लॉन टेनिस को। Correct answer option number four रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि भारतीय संविधान के किस संवैधानिक संशोधन अधिनियम ने शिक्षा के अधिकार को मौलिक अधिकार के रूप में जोड़ा? Which constitutional amendment act of Indian constitution added right to education as a fundamental right. तो ये जोड़ा गया था छियासीवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम के तहत। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा में प्रारूप समिति के क्या थे, अध्यक्ष थे? वो among the following was the chairman of the drafting committee in the constitution assembly of India. तो कौन थे? तो ये थे doctor B R Ambedkar. Right answer option number second रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, भारत में सेना दिवस कब मनाया जाता है? When is army day celebrated in India? तो भारत में जो सेना दिवस है ये 15 जनवरी को क्या है, सेलिब्रेट किया जाता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, मेगस्थनीज किसके दूत थे? बात करते हैं मेगस्थनीज के बारे में, तो ये क्या थे? सेल्यूकस के दूत थे। Correct answer option number four रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, मेरा खाता भाग्य विधाता किस योजना का नारा है? मेरा खाता भाग्य विधाता is the slogan of which scheme? तो ये नारा है प्रधानमंत्री जनधन योजना का। ऑप्शन नंबर फोर इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? वो was the speaker of the first Lok Sabha. First Lok Sabha के स्पीकर थे G V Mavalankar. Second number option will be the right answer. तो आज की इस वीडियो में हमने प्रीवियस ईयर पेपर कवर के लिए आपने वीडियो के अंत तक देखा, बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद है प्लीज वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।